नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज तीन मार्च है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर आज की सुनवाई लगभग सवा दो बजे से शुरू होगी और इस पर जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको शाम को सूचित करूँगा। लेकिन आप लोगों से बहुत सारे लोग रिजवाइंडर के बारे में जानना चाहते हैं। हालाँकि इस भर्ती में यह शब्द बहुत अधिक बार प्रयोग में लाया गया, रिजवाइंडर। तो रिजवाइंडर क्या होता है ये मैं बता रहा हूँ आप लोगों को कि जब कोई केस चलता है, किसी केस पर कोई बहस होती है, तो उसमें दो टीमें होती हैं, दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष जब अपनी बहस कर रहा होता है तो कुछ ऐसे बिंदु जिस पर बहस करनी दूसरे पक्ष के लिए अपने मामले को स्पष्ट करना जरूरी होता है, तो उन बिंदुओं को दूसरी जो टीम होती है, जो दूसरा पक्ष होता है, वो उसे नोट कर लेता है कि ये ये आरोप मेरे ऊपर लगाए जा रहे हैं या ये ये दलीलें हैं जिस पर हमें क्लेरिफिकेशन देना है अपने पक्ष में। तो फिर जब एक पक्ष अपनी बहस कंप्लीट कर लेती है तो जो जो बिंदु, जिन जिन बिंदुओं पर चर्चा करनी आवश्यक आवश्यक होती है दूसरी टीम के द्वारा, तो उस पर चर्चा की जाती है। तो यही जो टर्म है इसे रिजवाइंडर के नाम से जाना जाता है। जैसे कि इस समय शिक्षा मित्रों का जो पैनल है वो बहस कर रहा है, तो जो भी चीज़ें बीएड के विरोध में या फिर बीटीसी के विरोध में बताई जाएंगी या फिर नब्बे और सत्तानवे के, तो उस पर जो क्लेरिफिकेशन होगा उसको बीएड बीटीसी की टीम के जो अधिवक्ता होंगे वो अपना क्लेरिफिकेशन रखेंगे और ये बातें वो रिजवाइंडर के माध्यम से रखते हैं। यानी कि यूँ कहिए कि जो प्रश्न उठते हैं उसके जवाब उसके जवाब रिजवाइंडर के माध्यम से दिए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप इस टर्म को अच्छे से समझ गए होंगे। और यूपीटीईटी में जो विवादित प्रश्न हैं तो उस पर भी सुनवाई होनी है और अब विवादित जो प्रश्न है उस पर सुनवाई होनी है चार मार्च को। तो चार मार्च को अब आगे की बहस आगे मतलब जो होगी तो उस पर जो भी अपडेट होगी वो चार मार्च को मैं आपको बताऊंगा। और इसी के साथ देखिए एक न्यूज़ निकल के आई है, सीटीईटी में अगर आप दो मार्च तक भी आवेदन नहीं कर पाए थे, हालांकि इसमें पहले चौबीस जनवरी तक आवेदन की अंतिम तिथि रखी गई थी, फिर दो मार्च तक आवेदन की जो तिथि थी वो बढ़ा दी गई थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर नौ मार्च कर दिया गया है। ठीक है, तो नौ मार्च तक अब आवेदन होंगे और तेरह मार्च तक फीस जमा होगी और सोलह मार्च तक आप फीस का रीवेरिफिकेशन कर सकते हैं। और इतना लंबा समय आपको मिल रहा है, फिर भी अगर आपसे कोई त्रुटि हो जाती है तो सत्रह मार्च से लेकर चौबीस मार्च तक आप W W W dot C T E T dot N I C dot in पर जाकर इसमें करेक्शन भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, यानी कि अब दोबारा से सी टी ई टी में आवेदन की जो तिथि है वो बढ़ा दी गई है। और जैसा कि आपको पता होगा कि जुलाई में परीक्षा होनी है, ठीक है, तो जुलाई में ये जो परीक्षा होनी है ये इसका चौदहवां संस्करण होगा, पाँच जुलाई को ये परीक्षा होगी। तो जितने भी लोग इस परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं वो फटाफट अब अच्छा एक बात और बता दें कि इसके बाद तो अब जो है जो डेट होगी वो नहीं एक्सटेंड होगी, ये लास्ट है, ठीक है। तो अब इंतज़ार मत कीजिए, आवेदन नहीं किया है तो कर लीजिए। और दरोगा भर्ती के बारे में बहुत लंबे समय से बहुत सारे अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे थे, उनको लग रहा था कि दरोगा भर्ती कब आएगी और इसके बारे में कई बार मैं आप लोगों को अपडेट कर चुका हूँ। लगभग 12 महीने से अभ्यर्थी जो है वो इंतज़ार कर रहे थे दरोगा भर्ती के बारे में। तो कुछ इसमें संशोधन होने थे जो कि हो चुके हैं और अब 5000 से अधिक यानी कि कुल 5623 पदों पर दरोगा भर्ती की जो प्रक्रिया होगी वो बहुत जल्द ही शुरू हो जाएगी। और उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोति बोर्ड जल्द उप निरीक्षक और समकक्ष के 5623 पदों पर भर्ती परीक्षा कराने की तैयारी में है। और एक बात और भी है कि ये जो परीक्षा होनी है वो गर्मी में ही हो जाएगी, यानी कि मई जून जुलाई तक ये परीक्षा हो जाएगी और आगे चलकर अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक जो फिजिकल टेस्ट होता है वो भी कंप्लीट करवा लिया जाएगा। तो कुल 5623 पद हैं, तो काफ़ी अच्छे पद हैं। पुलिस में जाने की अगर आपके पास चाहत है तो अगर आप पुलिस में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो यह एक बहुत ही शानदार अवसर है और इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे एक अलग वीडियो के माध्यम से। यहाँ पर मैं बस आपको यही बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष डीजी राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि डीजीपी मुख्यालय से उप निरीक्षक और समकक्ष के 5623 पदों पर भर्ती का अधियाचन मिलने के बाद लिखित परीक्षा के लिए संस्था के चयन का जो टेंडर है वो जारी कर दिया गया है और जल्द ही दरोगा भर्ती का जो विज्ञापन होगा ये भी जारी हो जाएगा और इसी वर्ष के अंत तक दरोगा भर्ती पूरी भी कर ली जाएगी, यानी कि 2020 में आप एक शानदार करियर बना सकते हैं यूपी पुलिस में, ठीक है। तो पुरुष महिला आरक्षी जेल वार्डर के कुल तीन हज़ार छः सौ अड़तीस पदों पर और आरक्षी घुड़सवार के 102 पदों पर, फायरमैन के दो हज़ार पैंसठ पदों पर चयन की कार्रवाई विभिन्न स्तरों पर चल रही है। जेल वार्डर के पदों पर भर्ती के लिए नियमावली में कुछ संशोधन होने हैं और जेल वार्डर के पदों पर परीक्षा का टेंडर हो गया है। रेडियो पुलिस में भी भर्ती प्रस्तावित है। नियमावली में दिव्यांग से जुड़े कुछ बदलाव के बाद ये भर्ती शुरू हो जाएगी। तो ये बहुत ही शानदार अवसर है आप सभी लोगों के लिए अगर आप पुलिस सेवा में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो, और इसका विज्ञापन बहुत जल्दी जारी हो जाएगा। देखिए, चार्जशीट दाखिल होने के बाद ही रिजल्ट की उम्मीद। यूपीपीएससी में हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। एलटी ग्रेड का मैटर है और आप जानते होंगे कि बहुत समय से अभ्यर्थी जो है वो हिंदी और सोशल साइंस के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। धरना प्रदर्शन भी हो चुका है, वो प्रयागराज से लेकर बनारस तक की दौड़ भी पूरी कर चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ निश्चित रूप से कहा नहीं जा सकता कि इसका जो परिणाम होगा वो कब तक जारी होगा। अभ्यर्थियों के अनुसार एसएसपी का कहना है कि उन्हें आयोग से अब तक कोई पत्र ही प्राप्त नहीं हुआ और आयोग के सूत्रों का कहना है कि मामले में एसटीएफ की ओर से जब तक चार्जशीट दाखिल नहीं की जाती तब तक निर्णय पर यानी कि रिजल्ट पर निर्णय हो पाना मुश्किल है।
अभी तक तो कहा जा रहा था कि 15 मार्च तक, लेकिन अब ये जो डेट है वो और भी एक्सटेंड हो सकती है। बेटियों को 9213 पदों पर सरकारी नौकरी जल्द मिल जाएगी और ये जो भर्ती होगी वो परिवार कल्याण विभाग करेगी एएनएम के रिक्त पदों पर, ठीक है। और अरसे से ये जो पद थे वो खाली पड़े हुए थे। सरकारी अस्पतालों की सेवाओं में इससे सुधार होगा और इसमें इंटरमीडिएट या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण भारतीय परिचर्या परिषद के नियमों के अनुसार डेढ़ वर्ष या दो वर्ष का सहायक नर्सेज एंड मिडवाइफ यानी कि एएनएम पाठ्यक्रम किया हो तो ऐसी जो लड़कियाँ हैं, जो महिलाएँ हैं, वो आवेदन इसमें कर सकेंगी। और आपको बता दें कि कुल नौ हज़ार दो सौ तेरह पद हैं और ये जो भर्ती होगी वो यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से होगी। तो यूपी ट्रिपल एस सी का जो पैटर्न है उसके बारे में भी आप लोग जानते होंगे। शानदार नौकरी होती है महिलाओं के लिए जो लोग मेडिकल के क्षेत्र में जाना चाहती हैं। और देखिए यहाँ पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ी कार्रवाई की है। पूर्व नगर विकास मंत्री आजम खान के कार्यकाल में जल निगम में की गई एक हज़ार एक सौ अट्ठासी नियुक्तियाँ रद्द कर दी गई हैं। इनमें आठ सौ तिरपन जेई और तीन सौ पैंतीस क्लर्क थे। ये सभी वर्तमान में जल निगम में तैनात थे। वर्ष 2016 में हुई इन भर्तियों में बड़े पैमाने पर धांधली की शिकायत के बाद हाई कोर्ट ने एसआईटी को जाँच सौंपी थी। एसआईटी की जाँच में शिकायतें सही पाई जाने के बाद सरकार ने सोमवार देर रात यह कार्रवाई की और कुछ अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया था कि मेरिट सूची में ऊपर होने के बावजूद भी उनका चयन नहीं हुआ था। तो देखो, यहाँ पर जो भर्ती हुई थी ये 2016 में है और यह परीक्षा कराने की जिम्मेदारी मुंबई की अपटेक लिमिटेड को दी गई थी। इस ऑनलाइन परीक्षा में अनियमितता की शिकायत पर छात्र हाईकोर्ट पहुँचे तो अदालत के निर्देश पर गृह विभाग ने एसआईटी को जाँच सौंपी थी। पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी हमारे फेसबुक पेज से, जहाँ पर जाकर आप इस खबर को डिटेल में पढ़ सकते हैं। और पीसीएस 2015 में इंटरव्यू के बाद बढ़ा दिए गए थे नंबर, ऐसी सूचना, ऐसी ऐसे सुराग सीबीआई को मिले हैं। सीबीआई ने छह ऐसे मामले पकड़े हैं जिसमें इंटरव्यू के बाद अभ्यर्थियों के अंक बढ़ाए गए और सभी छह अभ्यर्थियों का पीसीएस के उच्च पदों पर चयन हुआ था। जाँच में यह बात सामने आई है कि इंटरव्यू के बाद नंबरों से की गई छेड़छाड़ का फायदा सीधे सीधे इन छह अभ्यर्थियों को मिला था। सीबीआई अब इन सभी से पूछताछ की तैयारी में है। और इसी के साथ देखिए, 8 अप्रैल को रिटायर हो जाएँगे चयन बोर्ड के पाँच सदस्य और अड़तीस साल बाद चयन बोर्ड को समेटने की तैयारी है। आप जानते होंगे कि अब उत्तर प्रदेश में बेसिक से लेकर असिस्टेंट प्रोफेसर तक टीजीटी पीजीटी को जोड़कर जितनी भी भर्तियाँ होनी है वो नवगठित शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगी। और उन्नीस सौ बयासी में ये चयन जो था इसका गठन किया गया था। फिलहाल अब ये जो बोर्ड है वो धीरे धीरे समाप्ति की ओर है और 8 अप्रैल को छह में से पाँच सदस्य सेवानिवृत्त हो जाएँगे। इसके बाद अध्यक्ष वीरेश कुमार व एक अन्य सदस्य किशन वीर सिंह साकी ही बचेंगे। चूँकि सरकार ने उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग का गठन कर लिया है, ऐसे में अध्यक्ष वीरेश कुमार और किशन वीर सिंह साक्य शायद ही अपना कार्यकाल पूरा कर पाएँ। सूत्रों के अनुसार जल्द ही नया आयोग एडेड कॉलेजों की भर्ती अपने हाथ में ले लेगा और 8 अप्रैल को ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज के associate professor doctor धीरेन्द्र द्विवेदी सनातन धर्म इंटर कॉलेज वाराणसी के प्रधानाचार्य doctor Harendra Kumar Rai, SSB college Hapur के associate professor doctor Ajit Singh और LP inter college Sardar Nagar Gorakhpur के प्रधानाचार्य डॉक्टर दिनेश मणि त्रिपाठी, ये सारे लोग सेवानिवृत्त हो रहे हैं। और उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के पास बड़ी ज़िम्मेदारी होगी, जैसा कि आप जानते हैं कि अब उत्तर प्रदेश में जितनी भी शिक्षक भर्तियाँ होनी हैं वो इसी नए आयोग के माध्यम से होगी। और माइक्रोसॉफ्ट, लेनोवो, गूगल जैसी कंपनियाँ अब परिषदीय स्कूलों का कायाकल्प करेंगी। और अब यहाँ पर जो भी डेस्क, मेज और जो भी बोर्ड वगैरह लगेंगे उनमें ये जो कंपनियाँ हैं, बड़ी कंपनियाँ हैं टेक्निकल, तो अब ये अपना मदद देंगी। और निश्चित रूप से अगर ये कंपनियाँ सामने आती हैं तो एक काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलेगा बेसिक स्कूलों में। और जैसा कि कल के न्यूज़ में मैंने आप लोगों को बताया था कि सपना के गाने पर ठुमका लगाने वाले, नोट उड़ाने वाले छह शिक्षकों पर जो है जाँच बैठा दी गई थी, तो उसमें से छह को निलंबित कर दिया गया है, बाकी को प्रतिकूल प्रविष्टि दे दी गई है। पूरा मामला जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि ब्लॉक नारखी क्षेत्र के पास गौरी शंकर डिग्री कॉलेज में बेसिक शिक्षा विभाग की निष्ठा ट्रेनिंग के दौरान सपना चौधरी के गीत पर ठुमके लगाने वाली शिक्षिका के मामले में सोमवार को शिक्षा विभाग ने कार्रवाई की है। चार शिक्षिकाओं और दो शिक्षकों को निलंबित कर दिया गया है। और ये जो पूरा मामला था इसके बारे में कल मैंने डिस्कस किया था। देखो यहाँ पर जो बेसिक बात थी वो थी पैसा, पैसा लेकर हाथ में जो भी चीज़ें थी जो आप जानते होंगे इसके बारे में। फिलहाल एक बड़ी कार्रवाई सामने आई है, ठीक है। और इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली न्यूज़ पर। उसके पहले बता दूं कि कल का एक वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड किया था सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा है और इसके अलावा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, यूपी ट्रिपल एस की जो भी परीक्षाएं होने वाली हैं, साथ ही साथ आरआरबी के लिए भी। तो 2019 और 2020 के दौरान जितने भी ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज हुए हैं भारत के साथ, वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दी हैं। और इसकी पीडीएफ, जैसा कि आप लोग कह रहे थे कि पीडीएफ आप लोगों को नहीं मिलती है, तो पीडीएफ अवेलेबल करवा दी गई है टेलीग्राम चैनल पर। तो पीडीएफ को भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और पूरा लेक्चर आप लोग ध्यान से एक बार देख लेंगे तो निश्चित रूप से दो से तीन प्रश्न आपके पक्के हो जाएंगे खंड शिक्षा अधिकारी के लिए। और इसी के साथ ये न्यूज़ सेशन यहीं पे समाप्त होता है। Thank you so much for watching the video. Video पसंद आया तो इसे आप लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।